Hello friends, welcome back my YouTube channel. Friends, चलो आज बनाएँगे हम घर पर समोसा कैसे बनाते हैं। देखो, सबसे पहले हम समोसे के लिए लेंगे मैदा। मैदे में डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ा नमक और इसमें डालेंगे हम घी या फिर कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप यूज करते हैं, कुछ भी वही डाल सकते हैं, एक चम्मच के करीब। और इसको अच्छे से हम हाथ से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे, कलडे वाला डो। और इसको हम 15 से 20 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। और अभी हम इसकी फिलिंग की तैयारी करेंगे। हमने आलू बॉइलिंग कर ली है। उसके बाद आलू में डालेंगे नमक, हल्दी, मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हरी मिर्च, जीरा, काला नमक, चाट मसाला और उसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। चलो अभी देखो समोसा बनाते हैं। वैसे हम इसकी फिलिंग में थोड़ी मटर, हरी मटर या फिर हम इसमें पनीर के कुछ पीसेस भी डाल सकते हैं, वो हम आपकी चॉइस है। देखो हम रोटी के जैसे हम इसको बेल लेंगे। रोटी के जैसे हम गोल गोल इसको बेल लेंगे। उसको दो पीसेस में हम कट करेंगे। इसको हम दो पीसेस में अभी कट करेंगे। अगर आपको हमारी video अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी हम दो पीस हमने अभी हमने कट कर दिए हैं और इसके साइड साइड में हम थोड़ा लगाएँगे पानी, कि तीन दोनों साइड में थोड़ा थोड़ा पानी लगाएँगे, जिससे ये आसानी से चिपक जाए और फ्राई करते टाइम हमारा समोसा ना खुले। और इसके अंदर जो हमने फिलिंग तैयार की है आलू वाली, वो डाल देंगे और इसको अच्छे से बंद कर देंगे पानी लगाते हुए ही। अभी करेंगे हम इसको फ्राई। आप इसको छोटी या बड़ी शेप कुछ भी दे सकते हैं, थोड़ा बड़ा भी बना सकते हैं इसे, वो आपकी चॉइस है। हम इसको लो टू मीडियम आंच पे ही फ्राई करेंगे। देखो हमारा समोसा कितना टेस्टी और कितना अच्छा बना है। Thanks for watching and.